हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पर। और आज की रेसिपी है Corn salt and pepper. इसको क्रिस्पी कॉर्न भी बोला जाता है। दोस्तों ये एक बहुत ही सिंपल और टेस्टी रेसिपी है जो कि बहुत ही कम समय में तैयार हो जाती है और खाने में उतनी ही टेस्टी होती है। तो जब भी आपका कुछ चटपटा खाने का मन करे और आपको जल्दी बनाना हो तो आप इसको ज़रूर ट्राई कर सकते हो और एंजॉय कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं Corn salt and pepper बनाना और देखते हैं ये कैसे बनता है। तो Corn salt and pepper बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे कॉर्न लेंगे। यहाँ पे कॉर्न को हमने अच्छी तरह से बॉयल कर लिया है और बॉयल करने के बाद इनको सुखा देना जिससे कि इनका पानी सूख जाए। यहाँ पे हमने कॉर्न को बॉयल करके रखा हुआ है और अब हम इसमें थोड़ा सा सीजनिंग ऐड करेंगे। इसमें सबसे पहले हम एक चम्मच कॉर्नफ्लावर डालेंगे और कॉर्नफ्लावर के बाद हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे सॉल्ट, थोड़ा सा वेजिटेबल सीजनिंग पाउडर और थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर डालेंगे और इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो हमने सारे मसाले, सीजनिंग और कॉर्नफ्लावर डाल दिया है और उसके बाद उसको इस तरह से हम अच्छी तरह से मिक्स कर दें जिससे कि कॉर्नफ्लावर कॉर्न पर अच्छी तरह से कोट हो जाए। इसके बाद दोस्तों अगर आपको लगता है कि कॉर्नफ्लावर अच्छे से कोट नहीं हुआ है तो आप इसमें हल्का सा पानी छिड़क सकते हो और उसके बाद फिर से मिक्स कर सकते हो। यहाँ पे कॉर्न का अच्छी तरह से कोट होना बहुत ज़रूरी है, तभी यह क्रिस्पी होंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और कॉर्न पर कॉर्नफ्लावर अच्छी तरह से लग चुका है और अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए दोस्तों सबसे पहले हमने यहाँ पे एक पैन में तेल लिया है और तेल को मीडियम हीट तक गर्म कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो तेल हमारा गर्म हो गया। इसके बाद हम कॉर्न को फ्राई करने के लिए डाल देंगे। यहाँ पे दोस्तों कॉर्न को फ्राई करने के लिए जब डालेंगे तो उस समय एक बात का ध्यान रखना है कि कॉर्न को हम हाथ से इस तरह डालेंगे वो अलग अलग गिरे, एक जगह में इकट्ठे होकर ना गिरे, नहीं तो वो चिपक जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कॉर्न को हमने तेल में फ्राई करने का डाला और उसके कुछ देर बाद ही यह तेल की ऊपरी सतह पर आ जाता है, क्योंकि ये बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है। ये बॉयल किए हुए हैं तो इनको फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अब ये कॉर्न जो है तेल की ऊपरी सतह पर आ गए हैं और उसके बाद इनको थोड़ी देर और फ्राई करेंगे जिससे कि ये क्रिस्पी हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे कॉर्न क्रिस्पी हो चुके हैं। इसी तरह से हम जो बचे हुए कॉर्न उनको भी तेल में फ्राई कर देंगे और इनको फ्राई करने के लिए तेल को ज़्यादा कम टेम्परेचर पर नहीं रखना है। अगर हम इसको ज़्यादा कम टेम्परेचर पर फ्राई करेंगे तो कॉर्न क्रिस्पी नहीं होंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कॉर्न फ्राई होना शुरू हो गया है और कॉर्न जैसे ही तेल की ऊपरी सतह पर आ जाएंगे तो इसका मतलब है कि कॉर्न हमारे पक गए हैं और अब हम इनको सिर्फ क्रिस्पी करना है। तो क्रिस्पी करने के लिए तेल का जो टेम्परेचर थोड़ा हाई कर देंगे और एक से डेढ़ मिनट में यह क्रिस्पी हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों हमारे कॉर्न अब अच्छी तरह से क्रिस्पी हो चुके हैं। तो अब हम इसको तेल से निकाल देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे जो कॉर्न है अच्छी तरह फ्राई हो चुके हैं और क्रिस्पी हो चुके हैं। ये देख सकते हो आप कितने क्रिस्पी लग रहे हैं कॉर्न। जब हम इसको पलट रहे हैं तो इनकी आवाज़ आपको साफ सुनाई देगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बिल्कुल क्रिस्पी कॉर्न तैयार हैं और अब हम इसका तड़का लगाएंगे। तड़के के लिए दोस्तों हम यहाँ पैन लेंगे, पैन को गर्म करके उसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे और तेल डालते इसमें चॉप गार्लिक डालेंगे।
और गार्लिक को दोस्तों हमने यहाँ पे हल्का सा भुनना है, इसको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, इसका हमें कलर चेंज नहीं करना है। जो भी सब्जियाँ हम ऐड करेंगे उनको हल्का सा पकाएंगे। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर इसमें चॉप किया हुआ जिंजर डाल लेंगे और जिंजर को भी हल्का सा भून देंगे, जिससे कि इसका हल्का सा कच्चापन दूर हो जाए। इसमें हमने कोई कलर नहीं देना है। और उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा चॉप किया हुआ प्याज डालेंगे और प्याज को भी थोड़ा सा भून देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो हमने इन सब चीज़ों को बहुत जल्दी जल्दी चलाते रहना दोस्तों, जिससे कि जले ना, और इनको हमने ज़्यादा फ्राई नहीं करना है और हल्का सा हमने इनको तेल में मिक्स कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हो अनियन गार्लिक और जिंजर फ्राई हो गया है। इसके बाद दोस्तों अब हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे बारीक कटा हुआ हरी मिर्च। और हरी मिर्च के बाद दोस्तों हम यहाँ पर डालेंगे बारीक कटे हुए लाल, पीली और हरी शिमला मिर्च। दोस्तों शिमला मिर्च इसमें बहुत ही अच्छी लगती हैं और जब कॉर्न के साथ मिक्स होती है तो उसका टेस्ट काफ़ी अच्छा बढ़ जाता है। और इन सब चीज़ों को एक हल्का सा मिक्स देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। उसके बाद दोस्तों हम थोड़ा सीजनिंग डालेंगे, हम यहाँ पर थोड़ा सा सॉल्ट डालेंगे, थोड़ा सा वेजिटेबल सीजनिंग पाउडर जिसको कि वेजिटेबल एरोमेट ब्रोथ पाउडर बोलते हैं वो डाल देंगे, और साथ ही कुटी हुई काली मिर्च पाउडर डालेंगे। काली मिर्च पाउडर इसमें बहुत ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि इससे ही इसका टेस्ट, असली टेस्ट आता है। उसके बाद थोड़ा सा हरा प्याज डाल देंगे हम इसमें और हम इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो हमने इन चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर दिया है, इनको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। और अब हम इसमें ऐड करेंगे फ्राई किए हुए कॉर्न। यहाँ पे आप देख सकते हो हमने जो कॉर्न फ्राई करके रखे थे वो ऐड कर देंगे और इन सब चीज़ों को एक बार हल्का सा मिक्स कर देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों ये बहुत ही सिंपल रेसिपी, इसको पकाने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। कॉर्न हमारे पहले ही पक चुके हैं, तो हमने एक हल्का सा इनको इस तरह से मिक्स करना है कि जो हमने सीजनिंग डाली और जो सब्जियाँ हैं वो कॉर्न के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाएँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों हमारा Corn salt and pepper अच्छी तरह से मिक्स होकर तैयार हो चुका है और बिल्कुल क्रिस्पी कॉर्न है। अगर हम इसको ज़्यादा पकाएंगे या इसमें हल्का सा कुछ भी लिक्विड डालेंगे तो हमारे जो कॉर्न है वो क्रिस्पी नहीं रहेंगे। तो ये देखिए दोस्तों हमारा सॉल्ट एंड पेपर कॉर्न तैयार हो चुका है, जो कि बहुत ही क्रिस्पी है और खाने में बहुत ही अच्छा होगा। तो दोस्तों कैसी लगी आपको रेसिपी? अगर वीडियो आपको पसंद आए तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि ऐसी ही अच्छी अच्छी जो रेसिपीज आएंगी वो आपको मिलती रहे। तो इस तरह से आप देख सकते हो दोस्तों हमारा Corn salt and pepper तैयार है। लास्ट में आप इसको चॉप स्प्रिंग अनियन से गार्निश कर सकते हो और इसको सर्व कर सकते हो। तो दोस्तों देखिए कैसी लगी आपको रेसिपी, उम्मीद आपको रेसिपी पसंद आ गई। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।